दोस्तों very good morning to all of you. आज के इस शानदार वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। उनमें से एक क्वेश्चन बना है रामसर साइट्स के बारे में। आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ ये जो रामसर साइट्स क्या होते हैं। इसमें हाल ही में लोनार झील को शामिल किया गया है। उससे पहले आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप लोग एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी के किसी भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के प्रैक्टिस अभी यहाँ पर चल रहे हैं, जिसको आप अनअकैडमी पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अटेंड कर सकते हैं। अनअकैडमी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। नवंबर 9 से ये सीरीज़ यहाँ पर शुरू हुई है और 27 नवंबर तक चलेगी, जिसमें कि जितने भी एसएससी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है जो कि रिपीट होने के चांसेस ज़्यादा हैं, उसके मॉक टेस्ट करवाए जाएंगे और उसका सॉल्यूशन भी टॉप एजुकेटर्स के द्वारा करवाया जाएगा। तो अगर आप लोग इस पूरे प्रैक्टिस इस प्रैक्टिस सेट को ज्वाइन करना चाहते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी का लिंक है, उस पर क्लिक करके आप इसको फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों आज के Current Affairs का पहला प्रश्न क्या बना है वो समझते हैं। पहला प्रश्न बना है, किस राज्य में स्थित लोनार झील, किस राज्य में स्थित लोनार लेक जो है उसको रामसर संरक्षण संधि के तहत आर्द्र भूमि स्थल के रूप में चुना गया है, यानी कि उसको वेटलैंड्स के तौर पर चुना गया है। तो आंसर हो जाएगा ये जो लोनार लेक है ये महाराष्ट्र में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हालांकि मैं आपको ये क्वेश्चन ना भी करवाता उससे पहले भी इसको इसका आंसर आपको पता होना चाहिए, क्योंकि सितंबर के महीने में लोनार झील का एक मैंने क्वेश्चन आपको करवाया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि महाराष्ट्र में एक लोनार झील है जिसका जो पानी है ये अचानक से गुलाबी हो गया था। इसके पानी का जो कलर है वो चेंज हो गया था, जो कि दुनिया भर के साइंटिस्टों को अपनी ओर आकर्षित कर रहा था कि ऐसी कौन सी घटना हुई जिसकी वजह से इस लोनार झील का जो पानी है ये पिंक कलर का हो गया था। तब मैंने आपको बताया था कि लोनार झील जो है ये महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, तो एक बार अच्छे से देख लेना कि इसी लोनार लेक को रामसर संधि के रामसर संरक्षण संधि के तहत आर्द्र भूमि स्थल यानी कि वेट लैंड, तो इसको वेट लैंड आर्द्र भूमि से के रूप में शामिल कर लिया गया है। पूरी दुनिया में आर्द्र भूमि जो जगह होती है उसके बारे में इम्पोर्टेंस बताने के लिए रामसर नामक जगह पर एक संधि हुई थी, उसी के तहत इसको रामसर साइट्स के नाम से भी जाना जाता है या फिर आर्द्र भूमि स्थल के रूप में भी इसको समझ सकते हैं।
तो इस झील के बारे में आपने देख लिया। अब एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन ये भी तो बन सकता है कि बताओ कि नवंबर 2020 तक अपडेटेड इस समय भारत में कुल कितने रामसर साइट्स हैं। तो आंसर हो जाएगा इस समय भारत में बिल्कुल अपडेटेड मैं आपको डेटा बता रहा हूँ। हो सकता है आपको अलग-अलग वेबसाइट पर कुछ अलग डेटा मिल सकता है, लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ वो बिल्कुल अपडेटेड और एक्यूरेट है। इस समय भारत में टोटल रामसर साइट्स हैं उनकी संख्या है 41। कितनी? 41 इसकी संख्या हो गई है नवंबर 2020 तक। अगर दिसंबर में कोई नई साइट्स को जोड़ा जाएगा तब इसका आंसर चेंज हो जाएगा। नवंबर 2020 तक रामसर साइट्स की संख्या इंडिया में 41 हो चुकी है। अब आप किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, जैसे आप एमपी से बिलोंग करते हैं तो एमपी की जो रामसर साइट्स हैं वो रटी होनी चाहिए। यूपी से बिलोंग करते हैं तो यूपी वाला याद रखना। एग्जाम में घुमा फिरा कर स्टेट वाले एग्जाम में तो डेफिनेटली एक क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको पूरी एक लिस्ट दे रहा हूँ रामसर साइट्स की, और इसका जो PDF है ये अपनी वेबसाइट पर भी अपडेट कर दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और टेलीग्राम पर भी फ्री में दे दूंगा। तो वहाँ से जाकर इस पूरी लिस्ट को आपको रिवीजन करना है। तो ये जो रामसर साइट्स है इंडिया में उसका पूरा अपडेटेड लिस्ट मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, जिसमें एक से लेकर एक से लेकर पूरे 41 जितने भी यहाँ पर साइट्स हैं 41, उन सब के बारे में आपको यहाँ पर डिटेल मिल जाएगी। दोस्तों एक और खुशखबरी आपको बताना चाहूँगा कि हमारे Target Study IQ के द्वारा जो Current Affairs बनाए जाते हैं उसका जो मंथली PDF आप लोग परचेस करते हैं, इसमें पूरे साल के Current Affairs पर एक बम्पर डिस्काउंट चल रहा है 50% का। ये जो जनवरी से लेकर अक्टूबर तक का PDF है जिसकी कीमत जितनी भी होती है उससे 50% का डिस्काउंट यहाँ पर दिया जा रहा है दिवाली के इस अवसर पर। तो इसका जो प्राइस है ये मात्र दो सौ रुपये में आप जनवरी से अक्टूबर तक का PDF ले सकते हैं। इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, उसके आगे लिखा होगा ऑफर जनवरी से अक्टूबर वाला PDF, यहाँ से क्लिक करके ले सकते हैं। अब देखो मैं आपको ये जो हम लोग रामसर साइट्स वाला क्वेश्चन कर रहे थे उसमें से मैं आपको वो वाली चीज़ पहले बता देता हूँ कि लेटेस्ट में कौन-कौन सी साइट्स को रामसर साइट्स में इंक्लूड किया गया है। तो उनमें से पहला नाम आता है लोनार लेक, महाराष्ट्र का लो, लोनार लेक जो है इसको हाल ही में यानी कि 13 नवंबर 2020 को रामसर साइट्स में शामिल किया गया है। उ-, उसी दिन 13 नवंबर को ही एक जगह है जिसका नाम है सूर सरोवर और ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, इसको भी 13 नवंबर को शामिल किया गया है। अक्टूबर के महीने में देखो अनाउंसमेंट जुलाई में हुआ था, अक्टूबर के महीने में आ, एक असन कंजर्वेशन, उत्तराखंड का असन कंजर्वेशन जो था उसको भी रामसर साइट्स में 2020 में ही शामिल किया गया है। इसके बाद में एक था कंवर ताल या फिर जिसको कबर ताल के नाम से जानते हैं, जो कि बिहार के बेगूसराय में स्थित है, इसको भी 2020 में रामसर साइट्स में शामिल किया गया है। उसके बाद में अलग-अलग ईयर्स के शुरू हो जाते हैं। एक प्रश्न यहाँ पर एग्जाम में कई बार ये पूछा गया है कि बताओ भारत में सबसे पहली रामसर साइट्स कौन थी, सबसे पहले रामसर साइट्स के तौर पर किसे शामिल किया गया था, तो वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। चिल्का लेक उड़ीसा, चिल्का लेक उड़ीसा को पहली साइट्स है जिसको शामिल किया गया था एक अक्टूबर 1981 को। अगला क्वेश्चन दोस्तों बनेगा कि हाल ही में वर्ल्ड काइंडनेस डे मनाया गया है, तो वर्ल्ड काइंडनेस डे हर साल प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा हर साल तेरह नवंबर को, थर्टीन्थ ऑफ नवंबर, हर साल thirteenth of November, thirteenth of November, हर साल तेरह नवंबर को वर्ल्ड काइंडनेस डे मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप इसका फोटो देख सकते हैं, वर्ल्ड काइंडनेस डे जो कि हर साल तेरह नवंबर को मनाया जाता है। साथ ही साथ में ये जो इस दिवस की वर्ष 2020 की जो थीम है वो है the world we make inspire kindness. इसकी 2020 की जो थीम है the world we make inspire kindness. दोस्तों अगले जो तीन क्वेश्चन हम लोग करेंगे वो करेंगे I R C T C, I R C T C के द्वारा एक मिशन चलाया जा रहा है, मतलब यहाँ पर एक भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा, साउथ इंडिया की एक यात्रा चलाई जा रही है भारत दर्शन की, जिसमें दक्षिण भारत की यात्रा की शुरुआत यहाँ पर हुई है। इसकी शुरुआत आईआरसीटी के द्वारा कब से कब तक की जाएगी? तो साउथ इंडिया का ये जो दर्शन यात्रा है जो कि आईआरसीटीसी के द्वारा चलाया जाएगा, इसको दिसंबर 12 से 18 के बीच में चलाया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि आईआरसीटीसी के द्वारा भारत दर्शन, उसमें दक्षिण भारत यात्रा जो है ये दिसंबर 12 से 18 के बीच में चलाई जाएगी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं आईआरसीटीसी के द्वारा चलाई जाने वाली दक्षिण भारत यात्रा जो है ये 12 दिसंबर से 18 दिसंबर के बीच में चलाया जाएगा। अब इस यात्रा का सब्जेक्ट क्या है, विषय क्या है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम के फेवरेट होते हैं। तो क्वेश्चन बनेगा कि भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा का सब्जेक्ट क्या है, यानी कि इसका विषय क्या है। तो आंसर हो जाएगा इसका विषय है सो इंडिया टू इंडियंस। क्या हो जाएगा इसका जो सब्जेक्ट है वो हो जाएगा so India to Indians, Indians. ठीक है, तो इसका जो सब्जेक्ट हो जाएगा वो हो जाएगा सो इंडिया टू इंडियंस, ये इसका सब्जेक्ट हो जाएगा, आपको याद रखना है।
अगला बेहतरीन क्वेश्चन यहाँ पर बनेगा कि भारत दर्शन भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा को 12 नवंबर को कहाँ से शुरू किया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा इसको हैदराबाद और सिकंदराबाद से शुरू किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि भारत दर्शन दक्षिण भारत यात्रा को 12 नवंबर को कहाँ से शुरू किया जाएगा? हैदराबाद और सिकंदराबाद से इसको शुरू किया जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों, आपको पता है हाल ही में बिहार में इलेक्शन हुए हैं और बिहार के जो इस समय के मुख्यमंत्री थे नीतीश यादव, उनके सीएम पद पर बैठने को लेकर भी डाउट था, लेकिन कल एक मीटिंग हुई है, उसमें सब कुछ फाइनल हो गया है। और क्वेश्चन बनेगा, नीतीश कुमार कौन सी बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे? तो आंसर हो जाएगा आंसर ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सातवीं बार, सेवेंथ इसका राइट आंसर हो जाएगा कि नीतीश कुमार जो हैं ये सातवीं बार, नीतीश कुमार जी सातवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हो लिखा है कि सातवीं बार सीएम बनेंगे नीतीश कुमार। पहली बार बने थे 3 मार्च 2000 को, दूसरी बार 24 नवंबर 2005, तीसरी बार 26 नवंबर 2010, चौथी बार 22 फरवरी 2015, पांचवी 20 नवंबर 2015 और छठवीं बार बने थे 27 जुलाई 2017 को आखिरी बार। उसके बाद में अब बने हैं सातवीं बार, ये इसका सीएम पद की शपथ लेंगे, तो सेवन्थ इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में बिजनेस इंस्टीट्यूट के रैंकिंग पर एक क्वेश्चन बनेगा कि सेंट्रल एशिया में यानी कि मध्य एशिया में सर्वश्रेष्ठ बिजनेस इंस्टीट्यूट की लिस्ट में, जिसका नाम है एडू यूनिवर्सल रैंकिंग 2020 में कौन सा संस्थान पहले स्थान पर आया है? तो इसमें आंसर हो जाएगा I I M Bengaluru, I I M Bengaluru, I I M B से मतलब बेंगलुरु। तो आई I am Bengaluru जो है ये एडू यूनिवर्सल रैंकिंग 2020, जो कि इंडिया के अंदर में ये पूरा सेंट्रल एशिया में एक रैंकिंग बनाई गई है, जिसमें कि सर्वश्रेष्ठ बिजनेस स्कूल की जो लिस्ट है उसमें एडू यूनिवर्सल में रैंकिंग में आई I am Bengaluru पहले स्थान पर आया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप इसका फोटो भी देख सकते हैं, बेंगलुरु आई I am Bengaluru इस लिस्ट में बिजनेस स्कूल के मामले में पहले स्थान पर आया है। दोस्तों, हाल ही में राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 को अनाउंस किया गया है। यहाँ पर 2019 है, इसको 20 मत समझना, ठीक है। तो 2019 का ये जो अवार्ड है इसको हाल ही में 2020 में घोषित किया गया है। क्वेश्चन बनेगा कि श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड को जल संरक्षण प्रबंधन के क्षेत्र में कौन सा राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 प्रदान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा पहले स्थान पर इसको स्थान दिया गया है, यानी कि इसको पहला स्थान प्राप्त हुआ है। तो माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड, मैं यहाँ पर इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा एक और चीज़ कि इस बार ये जो नेशनल वाटर अवार्ड है 2019 वाले, ये इसका दूसरा संस्करण है। वर्ष 2018 में इसको शुरू किया गया था और वर्ष 2019 में इसका दूसरा संस्करण है। और अगर पूछा जाए कि ये नेशनल वाटर अवार्ड में पहला जो स्थान किसे मिला है, वो मिला है माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड को। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। माता श्राइन बोर्ड हमेशा से ही इसमें पानी जो वाटर है इसकी क्राइसिस रही है। इतनी ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित होने की वजह से यहाँ पर क्या हुआ था कि पानी का क्राइसिस पहले से ही था, वाटर का प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं था। हर साल यहाँ पर आने वाले लोगों की संख्या इंक्रीज होती गई, सत्तर लाख, अस्सी लाख, एक करोड़ के पार हो गई। तो वहाँ पर जो पानी अवेलेबल था वो कम था। उसके बाद में वैष्णो माता श्राइन बोर्ड ने पानी का ऐसा अरेंजमेंट किया कि जिसके चलते हाल ही में इसको अवार्ड से घोषित किया गया है। तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो अवार्ड है ये इसको कौन से मंत्रालय के द्वारा दिया जाएगा? तो यह पुरस्कार उन्हें जल शक्ति मंत्रालय की तरफ से दिया जा रहा है। इस पुरस्कार को एक वर्चुअल प्रोग्राम के माध्यम से प्रदान किया गया है। इसका जो वितरण है वो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री ने और जो केंद्रीय जल शक्ति राज्य मंत्री, इन दोनों के द्वारा दिया गया है। दोनों के नाम इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में कि इस समय भारत के केंद्रीय जल शक्ति मंत्री कौन है, तो गजेंद्र सिंह शेखावत इसका राइट आंसर हो जाएगा। और केंद्रीय जल शक्ति राज्य मंत्री कौन है, तो रतन लाल कटारिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वो दो पॉइंट हैं जो कि नॉर्मल किसी को याद नहीं होते हैं। ऐसे चीज़ों को अगर आपने रिमेंबर कर लिया तो एग्जाम में आप दूसरों से आगे बढ़ जाओगे। दोस्तों हाल ही में एक समिट ऑर्गेनाइज किया गया है जिसका नाम है ईस्ट एशिया समिट। तो भारत के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं डॉक्टर एस जयशंकर ने पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन यानी कि ईस्ट एशिया समिट 2020 के किस संस्करण का प्रतिनिधित्व किया है? तो आंसर हो जाएगा इसका हाल ही में पंद्रहवें संस्करण का, इसका फिफ्टींथ, इसके पंद्रहवें संस्करण का, इसके पंद्रहवें संस्करण का हाल ही में प्रतिनिधित्व किया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं वर्ष 2020 में इसको वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया गया है और लिखा है पंद्रहवां ईस्ट एशिया समिट 2020, जिसको 14 नवंबर 2020 को इस बार आयोजित किया गया है।
Current affairs 2020 का अगला शानदार क्वेश्चन बना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाल शांति पुरस्कार 2020 इंटरनेशनल चिल्ड्रेंस पीस प्राइज के विजेता का नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा इसके विजेता का नाम है सादत रहमान। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा कि सादत रहमान को हाल ही में वर्ष 2020 का इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसमें आप इनका सादत रहमान का फोटो देख सकते हैं जो कि बांग्लादेश से बिलोंग करते हैं। इनको ही इंटरनेशनल इस प्राइज से सम्मानित किया गया है। तो ये बांग्लादेश के रहने वाले हैं जिनको ही इंटरनेशनल बाल शांति पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है। दोस्तों अब हम लोग सभी क्वेश्चंस को रिवीजन कर लेते हैं जो भी हम लोग ने पढ़े हैं। पहला प्रश्न है कि वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड को ये जो राष्ट्रीय जल पुरस्कार दिया गया है ये पहला दिया गया है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में है डॉक्टर एस जयशंकर ने ईस्ट एशिया समिट 2020 के कौन से संस्करण का प्रतिनिधित्व किया है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज किसे दिया गया है, तो सादत रहमान को जो कि बांग्लादेश के हैं उनको दिया गया है। इसके बाद में किया था लोनार लेक को रामसर साइट्स में शामिल किया गया है, कौन से राज्य में है, तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। उसके बाद में हमारा अगला प्रश्न बना है कि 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 ये लिस्ट गई है, हाँ, वर्ल्ड काइंडनेस डे हर साल तेरह नवंबर को मनाया जाता है। After that next question is Bharat Darshan दक्षिण भारत यात्रा की शुरुआत आईआरसीटीसी ने 12 से 18 दिसंबर को किया है। इसके बाद में है कि इसका सब्जेक्ट क्या है, सो इंडिया टू इंडियंस, ये इसका सब्जेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में है कि 12 नवंबर को कहाँ से शुरू किया जाएगा, तो इसको हैदराबाद और सिकंदराबाद में शुरू किया जाएगा। नीतीश कुमार कौन सी बार बिहार के सीएम बने हैं, तो सातवीं बार बनेंगे। इसके बाद में है एडू यूनिवर्सल रैंकिंग में कौन सा संस्थान पहले स्थान पर है, तो आईआईएम बेंगलुरु इसमें पहले स्थान पर आया है। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, डब्ल्यू एच ओ ने ट्रेडिशनल मेडिसिन का ग्लोबल सेंटर बनाने के लिए किस देश को चुना है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.